नमस्कार दोस्तों, जीवन में सुख की खोज के लिए आदमी इधर उधर भटकता रहता है और बाद में पता चलता है कि प्रकृति की गोद में ही सच्चे सुख की अनुभूति होती है। कड़ी मेहनत के बाद आप किसी छायादार पेड़ के नीचे बैठें, ठंडी शीतल हवा के झोंकों का आनंद लें, पक्षियों की चहचहाहट को सुनें, बहते पानी के संगीत को महसूस करें, कभी पहाड़ की यात्रा को, वाटर राफ्टिंग को, मंदिर दर्शन को, आंखें बंद करके दिल को सुकून देने वाली किसी घटना को याद करें। और हाँ, टीवी, मोबाइल, लैपटॉप, आईपैड को भूल जाएं। आप देखना अपने अंदर एक पॉजिटिव फीलिंग पाएंगे जो पॉजिटिव वाइब्रेशंस को जन्म देगी और फिर रिजल्ट भी सकारात्मक ही आएंगे। जैसे कीचड़ में कमल खिलता है, कांटों के बीच फूल सुगंध बिखेरते हैं, ऐसे ही जब आप समस्याओं से या विपरीत परिस्थितियों से घिरे होते हैं, कोई रास्ता नहीं सूझ रहा होता, चारों ओर बस अंधकार ही अंधकार महसूस होता है, तभी आशा की किरण जन्म लेती है जो प्रोत्साहित करती है आगे बढ़ने के लिए, प्रगति के नए द्वार खोलने के लिए। कहते हैं ना कि रात जितनी काली होगी, जितनी गहरी होगी, सवेरा भी उतना ही स्वर्णिम होगा। आज हम प्रकृति से, प्रकृति की अनुपम रचना से कोसों दूर होते जा रहे हैं। पेड़ पौधों के तले जंगलों में घूमने की बजाय हम कंक्रीट के जंगलों में खो से गए हैं। सारा दिन इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स ने हमें व्यस्त कर दिया है और दूर कर दिया है अपने आप से, अपनों से। एक दूसरे से आगे निकलने की अंधाधुंध दौड़ ने हमें दूर कर दिया है परिवारजनों से, मित्रों से, पड़ोसियों से, रिश्ते नातों से। दोस्तों, आप कुदरत कहो, नेचर या प्रकृति कहो, ये ही एक ऐसी थेरेपी है जो डिप्रेशन, तनाव, स्ट्रेस से आपको बचा सकती है। जैसे प्रकृति पतझड़ के बाद पेड़ पौधों में हरा जीवन भरती है, वैसे ही व्यक्ति कितना भी परेशान क्यों ना हो, प्रकृति की गोद में न केवल सुकून, आनंद की अनुभूति कर सकता है, बल्कि अपनी कार्यक्षमता को, अपनी कैपेसिटी को भी कई गुना बढ़ा सकता है। प्रकृति के साथ जुड़कर हम मानसिक, शारीरिक और आध्यात्मिक तीनों ही स्तर पर ग्रोथ करते हैं। भावनात्मक रूप से भी एलिवेटेड फील करते हैं। इसलिए पास के किसी हरे भरे पार्क में या कल कल करते पानी के झरने या नदी किनारे या किसी पुराने मॉन्यूमेंट्स का आनंद लेना शुरू कीजिए। कुछ ही दिनों में आप अपने अंदर परिवर्तन महसूस करेंगे। कहते हैं, पहाड़ सिखाता है शान से उठना, सागर सिखाता है जी भर के लहराना, कुदरत नहीं सिखाती किसी को ठुकराना, हर कोई जानता है इसे अपनाना। नमस्कार।